नमस्कार, इस वक्त राजस्थान मौसम को लेकर बड़ी अपडेट है। राजस्थान का मौसम एक बार फिर बदल सकता है, यानी चौदह व पंद्रह नवंबर के दौरान राजस्थान के कई जिलों में बारिश की संभावना बन सकती है। उस दौरान भी उत्तरी राजस्थान के और श्रीगंगानगर जिले काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होंगे, यानी राजस्थान के उत्तरी हिस्से श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर के आसपास के क्षेत्रों यानी चौदह से पंद्रह या नवंबर के बीच तेज गति से हवा और बारिश एक दो स्थानों पर ओलावृष्टि की गतिविधियां भी बंद रही है। लेकिन आपको संपूर्ण सही व सटीक मौसम की जानकारी किसान भाई हम देने वाले हैं। आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर आज सब्सक्राइब करें ताकि मौसम की ताज़ा अपडेट आपको टाइम टू टाइम किसान भाई रोजाना मिल सके। साथ ही बंगाल की खाड़ी में एक जो साइक्लोन तूफान बन रहा है उसके बारे में भी बात करेंगे। तो किसान भाई आज 12 नवंबर के दौरान राजस्थान का मौसम कैसा रह सकता है? तो किसान भाई आज लगभग राजस्थान का मौसम साफ और शुष्क बना रहेगा। यहाँ बारह व तेरह नवंबर के दौरान राजस्थान में किसी भी हिस्से में बारिश की संभावना नहीं हो सकती है, लेकिन चौदह नवंबर से राजस्थान का मौसम बदलता हुआ देखने को मिलेगा, क्योंकि एक नया पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है। उस दौरान भी या बीकानेर, गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, बीकानेर के साथ साथ नागौर और कई हिस्से काफ़ी ज़्यादा प्रभावित होने वाले हैं। उस दौरान राजस्थान के अधिकतर हिस्सों में तेज हवा व ओलावृष्टि गतिविधियां जैसी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन बंगाल की खाड़ी में एक नया यानी साइक्लोन तूफान बनने की संभावना है, उसके बारे में भी एक लो प्रेशर एरिया बनने की संभावना है, उसके बारे में भी बात करेंगे किसान भाई। तो किसान भाई आप भी इस मॉडल के जरिए समझ सकते हो ये मॉडल किस तरफ मूव करने वाला है और कहाँ किस तरफ लैंड वॉर करने वाला है। सारी खबर आपको विस्तार पूर्वक देने की पूरी चेष्टा करेंगे किसान भाई। तो किसान भाई आप हमसे जुड़े रहे जरूर। आप मौसम की सही व सटीक जानकारी के लिए किसान भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि मौसम की ताज़ा अपडेट आपको रोजाना टाइम टू टाइम इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। किसान भाई पल पल की अपडेट के लिए आप इस चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।